रेटमी 6 प्रो इंडिया के अंदर नहीं आने वाला है और क्यों नहीं आने वाला है रेटमी 6 प्रो इस यह जानने के लिए आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रही है तो जो रेटमी 6 प्रो इव अभी हाली में चाइना में लांच हुआ है और यह पहला रेटमी स्रीज के अंदर परस्ट स्मार्टफोन है जो नौच के साथ आता है और अब जो खुदी कॉपी कर रहे है एपल को और अगर मैं रेटमी 6 प्रो की बात करूई तो यह प्रो नाम से रेटमी का पहला ही फोन नहीं है कुछ समय पहले 2016 के अंदर इन्हों ने अपना रेटमी प्रो नाम का फोन निकाला था जो कि डूल कैमरा के साथ आता था और उसके अंदर एक M.OLED स्क्रीन था लेकिन उसके बाद कभी इन्हों ने रेटमी प्रो वाले फोन को कभी निकाला ही नहीं और लास्ट यर की बात करें तो यह रेटमी फाइब और रेटमी फाइब प्लस को रिलीस किया था तो जो रेटमी फाइब था वो रेटमी फाइब बनके ही इंडिया में आया लेकिन जो रेटमी फाइब प्लस था वो रेटमी नोट फाइब बनके इंडिया में आया और भी Redmi 6 Pro को रिलीस किया है, ना कि Redmi 6 Plus को, और जो पहले जो Redmi 5 Plus आया था, वो इंडिया में Redmi Note 5 बन के आया, अगर अगर हम same logic लगाए ना, तो शायद से Redmi 6 Pro जो है, वो Redmi Note 6 बन के इंडिया में आया, और अगर Redmi Note 6 इंडिया में आता है, तो यह लगातार थर्ड स्मार्टफोन होगा, रेड्मी Note Series के अंदर जिसके अंदर आपको Snapdragon 625 मिलेगा, याने की Redmi 6 Pro में भी Snapdragon 625 है, जो पहले Redmi Note 5 आया, तो उसमें भी Snapdragon 625 है, और जो 2017 में जो Redmi Note 4 आया था न, उसमें भी Snapdragon 625 है, याने की लगातार तीन जनरेशन सा आपको same processor देखने को मिलेगा, मतलब कमाल की बात है ना, औ पर इतना ही नहीं कुछ दिन पहले जब Redmi Y2 Xiaomi रिलीस किया था, तो उसके अंदर भी उन्होंने Snapdragon 625 ही लगाया के दिया था, और उसकी कीमत भी लगबग 10,000 ही है, और अगर हम pricing की बात करी रहे हैं, तो जो Redmi 6 Pro की pricing है, चाइना के अंदर वो है 9991, जो इंडिया के साफ से लग Redmi Y2 के आस-पास ही लॉंच करेंगे, और शायद से थोड़ा सा महंगा भी हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर नौच आने वाला है, तो ये शायद 11,000 रुपे तक जा सकता है, और हाँ ये हम 3GB RAM वाले model की बात करें, और 4GB RAM, 64GB वाला जो model होगा, वो शायद से 2000 रुपे महंगा setup है, जो Redmi Y2 में देखने को मिलता है, और जो Redmi Note 5 Pro में भी देखने को मिलता है, यानि 12MP और 5MP के camera combination, और अगर मैं Redmi Y2 की बात करूँ, जो इसी price point पे आता है साथ में, उसके अंदर आपको सिर्फ एक selfie camera ही कैसी चीज़े जो जादा improve मिलता है, क्योंकि Redmi Y2 के अंदर 16MP का selfie camera दिय दिया गया है, लेकिन Redmi 6 Pro में ऐसा नहीं है, उसके अंदर बड़ी battery दे गई, सिम processor दिया गया और थोड़ा सा high resolution display दिया गया है, लेकिन dual cameras को सेम रखा है, तो अगर Redmi 6 Pro, Redmi Note 6 बनके इंडिया में आता है, तो आपको सिर्फ dual cameras और notch ही देखने को मिलेगा, और शायद से इसकी प information नहीं कि Redmi Note 6 Pro के अंदर आखिर क्या होने वाला है, यहां तक कि processor के बारे में भी को information नहीं कि उसके अंदर processor क्या होगा और क्या क्या improvement किये जाएंगे, तो हम सिर्फ अनुमाल लगा सकते कि आपको fast processor और dual cameras का setup है, वो थोड़ा सा improve मिलने वाला है, क्योंकि Redmi Y2 और Redmi Note 6 दोनों तो इन phone को शायद से 3-4 महीने लग सकते हैं इंडिया में आने के, और भहीं बात करें Redmi 6 Pro की तो अगर ये इंडिया में अगर आता है Redmi Note 6 बनके तो इन phones के बाद ही इसकी launching होगी, तो जब ये phone आएंगे तो उनके एक महीने बाद शायद आप Redmi Note 6 को expect कर सकते हैं, और एक और ब चाहिए या फिर Redmi Note 6 बनके इंडिया में आना चाहिए, ये बात आप मुझे नीचे comment नो बताओ, मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, गुडबाई